Hello everyone, welcome to sleepyclasses। कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज कवर करेंगे फाइव मिनट्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, और न्यूज़ जो है वो थोड़ा सा फैक्चुअल है क्योंकि इस पर इस तरह के फैक्ट्स पे बेस्ड आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खास करके स्टेट पीसीएस में। इस वीडियो के लास्ट में हम एक क्वेश्चन देखेंगे जो कि अभी रिसेंटली आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि न्यूज़ क्या है कि Gustavo Petro जो हैं वो कोलंबिया के फर्स्ट leftist President बन गए हैं, और ये बेसिकली एक फॉर्मर गुरिल्ला फाइटर थे। वहाँ पर, वहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट ये जो है एक ऑर्गेनाइजेशन था, उसमें ये एक ट्रेंड बोल सकते हैं आप फाइटर थे, और फिर उन्होंने एक्टिव, फिर वो सारे चीज़ को छोड़ के एक्टिव पॉलिटिक्स ज्वाइन किया। काफ़ी दिन जो है ये वहाँ के, वहाँ पर लेजिस्लेशन में रहे और अब जो है वो जाके प्रेसिडेंट बन रहे हैं। ठीक है, चलिए इनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए अभी ये तो इनके बारे में जानेंगे, लेकिन अगर अभी आप साउथ अमेरिका का थोड़ा सा पॉलिटिक्स देखेंगे, जो लैटिन अमेरिका है वहाँ का पॉलिटिक्स देखेंगे, तो वहाँ अभी राइज ऑफ लेफ्ट बोल सकते हैं, लेफ्ट विंग गवर्नमेंट्स हर कंट्री में आ रहे हैं, पेरू, होंडुरस, ठीक है, बहुत सारे कंट्रीज़ में जो है अभी आपका राइज हो रहा है लेफ्ट विंग गवर्नमेंट का। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो आप बोल सकते हैं जो अदर पार्टी है उसके बहुत सारे पॉलिसी फेलियर्स हो रहे हैं, इवन अभी वर्ल्ड ऑर्डर भी चेंज हो रहा है पूरी तरह से, ट्रेड डिस्टर्बेड है, तो बहुत सारा रीजंस है जो कि इस तरह से पुश कर रहा है आपका लेफ्ट विंग गवर्नमेंट का वहाँ पर जो है जीत वहाँ पर हो रही है बहुत जगह। ठीक है, अब थोड़ा सा आगे जानते हैं। देखिए इनसे, इनके अगेंस्ट जो लड़ रहे थे वो वहाँ के President जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इवान मार्क्वेज, वो डेमोक्रेटिक सेंटर पार्टी के थे और उनको क्रिटिसाइज़ किया गया था, सेम वही टैक्सेशन पॉलिसी, फिर एजुकेशन, जॉब्स क्रिएट नहीं कर पा रहे थे, सेम जो अभी मैक्सिमम कंट्रीज़ में यही इश्यूज चल रहा है। तो इसके वजह से जो है वो, और अभी उन्होंने लेफ्ट गवर्नमेंट ने ये पिच किया कि they will ensure some kind of minimum employment and all those things, तो उस वजह से जो है इनको जो है हार झेलना पड़ा है। अब यहाँ आगे देखते हैं, देखिए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो ये बेसिकली एक अर्बन गोरिल्ला आउटफिट था एम नाइनटीन करके, जो कि नाइनटीन फिफ्टीज़ में बहुत सक्रिय था। ये स्टैब्लिशमेंट के अगेंस्ट लड़ रहा था फॉर देयर ओन राइट्स, ठीक है, कि फॉर जो वहाँ पर मेन अगर जो कैपिटलिस्ट और आप बोल सकते हैं जो सेंटर वाली पार्टी थी उसके अगेंस्ट लड़ रहे थे। ठीक है, और इसको डिमोलिश किया गया था, बहुत बड़ा ये अचीवमेंट था कोलंबिया में। वहाँ पर एम नाइनटीन को जो डिमोलिश किया गया था नाइनटीन नाइनटीन में, और बोला गया था कि डी डिमोलिश क्या बोल सकते हैं, डीमोबिलाइज किया गया था और उसको चेंज कर दिया गया था इनटू पॉलिटिकल पार्टी। बोला कि आप गोरिल्ला आउटफिट या गोरिल्ला वॉर से आपको कोई कुछ भी चीज़ अचीव नहीं होगा, आप एक्टिव पॉलिटिक्स में आए। और इसी कारण जो है फिर जो है जो बहुत सारे लीडर्स थे इस आउटफिट के वो जो है पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ले। ठीक है, अब इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं, इसका इफेक्ट जो है जिस कंट्री पे सबसे ज़्यादा पड़ने वाला है वो कौन सा है, यूएसए। अब यूएसए देखिए, क्योंकि कोलंबिया जो है यूएसए का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है यहाँ पे, बहुत मल्टीपल रीजंस। एक तो कि ये वेनेजुएला के जो है करीब है, वेनेजुएला जो है वो आप जानते हैं बहुत वहाँ पे टर्मोइल रहता है ऑलमोस्ट हमेशा जो है वहाँ पे गवर्नमेंट स्टेबल नहीं है, बहुत रिसोर्स रिच कंट्री है, आप जानते हैं पेट्रोल उसके पास जो है काफ़ी ज़्यादा फॉसिल फ्यूल्स है। तो इस वजह से यूएसए का इंटरेस्ट रहता था कि वेनेजुएला को कंट्रोल करे थ्रू कोलंबिया। लेकिन अब जो गवर्नमेंट शिफ्ट हो गया है तो हो सकता है मे बी अब कोलंबिया उतना बात नहीं सुने जितना पहले सुनता था, क्योंकि अब ऑब्वियसली गवर्नमेंट चेंज हो गया है। और अभी जो करंट प्रेसिडेंट जो इलेक्ट हुए हैं, उन्होंने कहा भी है कि वो वेनेजुएला से अपना रिलेशन जो है वो सुधारेंगे, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जियो पॉलिटिक्स में काफ़ी चेंज आने वाला है। इसके अलावा दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है, देखिए कोलंबिया में जो है वो है आपका कोका का जो वहाँ पर जो जो कोकेन जिससे बनता है दैट इज़ उसका कल्टीवेशन। अब यूएस ने बहुत ज़्यादा वहाँ पे कोशिश किया है कि इसका प्रोडक्शन को कम किया जाए, क्योंकि ऑब्वियसली आप जानते हैं ड्रग ट्रैफिकिंग या ड्रग से जो है इलिसिट जो मनी आता है, फिर उससे वेपन बाई होता है, मिलिटेंसी बढ़ता है, पूरे रीजन में डिस्टर्बेंस होता है। तो इस चीज़ को रोकने के लिए यूएस ने वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया था। लेकिन जैसे ही अभी प्रेसिडेंट ने इलेक्ट हुआ है, जो अभी न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, इन्होंने बोला है कि ये जो कोका का जो प्लांटेशन है इसको हम लोग पूरी तरह से ख़त्म नहीं करेंगे, क्योंकि इसका कुछ मेडिसिनल वैल्यू है और रूरल बोल सकते हैं रीजन में काफ़ी इंप्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है, तो इसके लिए वो जो है कुछ दूसरा स्टेप्स ले सकते हैं। तो अगेन ये यूएस के इंटरेस्ट के अगेंस्ट जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को वॉच करते हैं, इसके आगे जो कुछ भी इसमें अगर डेवलपमेंट होगा तो उसको हम लोग ज़रूर कवर करेंगे। अब देखते देखिए क्वेश्चन क्या आया था। देखिए इस साल MPPSC में क्वेश्चन आया था कि कैटलिन नोवाक जो थी वो became the first female president of which country. तो आपको बताना option A Austria, B Hungary, C Spain, D Norway. तो बताइए सही ऑप्शन क्या है? Option B Hungary. Again आपसे बोला गया कि कोई इंपॉर्टेंट कंट्री में अगर कोई उनके जो प्राइम होते हैं वो चेंज होते हैं, ठीक है, इलेक्शंस होता है उस साल, तो वो आपको ज़रूर कवर करके जाना चाहिए at least for state PCS. UPSC में आपसे ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन स्टेट पीसीएस में आपसे पूछा जा सकता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू.